Hello guys, this is me Ankur Upadhyay. Welcome to our channel Stock Market Analysis. Guys, आज हम सभी देख रहे हैं कि IT shares बहुत बुरी तरीके से डाउन होते हुए दिख रहे हैं। In fact Infosys, Wipro, HCL Tech, Tech Mahindra जो कि ऊपर के लेवल्स पे ओपन हुआ था एक न्यूज के चलते, वो भी कहीं ना कहीं आपको गिरावट दिखा रहा है। टीसीएस जो वो भी कहीं ना कहीं फ्लैट टू पॉजिटिव था, बट वहां भी कहीं ना कहीं अब गिरावट आ गई है। लीड करता हुआ दिख रहा है इस गिरावट को कहीं ना कहीं आपको इन्फोसिस 1.37% की फॉल देखने को मिल रही है। इनफैक्ट Hcl Tech में भी डेढ़ परसेंट की गिरावट देखने को मिल रही है। गाइस, इस गिरावट के पीछे का कारण क्या है? देखिए, ये स्टॉक ऐसे हैं जिनको रिटेल इन्वेस्टर शुरू से बहुत ज्यादा भरोसा करता है। तो आज की इस गिरावट के पीछे का कारण क्या है और सबसे बड़ी बात, इस गिरावट में बाइंग अपॉर्चुनिटी है या फिर अपनी पोजीशन से एग्जिट कर दें, इसके बारे में बात करेंगे। क्योंकि हम सभी देख रहे हैं मार्केट नीचे से ऊपर भी आ रहा है, बट IT shares में हमें कोई रिबाउंड या फिर कोई भी तेजी देखने को नहीं मिल रही है। इनफैक्ट डे लो पे खड़े हैं। इन्फोसिस की बात करने वाला हूं मैं आप सभी के साथ। सत्रह सौ दस रुपए पे ट्रेड कर रहा है, करीब करीब डेढ़ पर, डेढ़ परसेंट कमजोर है स्टॉक, पच्चीस पॉइंट्स की डाउन साइड देखी जा रही है। सत्रह सौ तीस पे ओपन हुआ, सत्रह सौ चौंतीस का हाई लगा और सत्रह सौ दस का लो और सत्रह सौ दस पे ही ट्रेड कर रहा है। गाइस, सबसे पहले मैं आपको बता दूं, अभी मार्केट ओपन हुए पैंतालीस मिनट्स हुए हैं और वॉल्यूम्स की बात करूं तो आठ लाख वॉल्यूम्स ट्रेड हो चुके हैं मात्र पैंतालीस मिनट में। छह मिलियन वॉल्यूम यानी साठ लाख शेयर का एवरेज वॉल्यूम है और आठ लाख शेयर ट्रेड हो चुके हैं। लेकिन देखा जाए तो कहीं ना कहीं शुरू के दो घंटे और लास्ट के डेढ़ घंटे में ही कहीं ना कहीं वॉल्यूम ट्रेड होते हैं, तो यहाँ पे आना लाजमी है। अभी आपको करना क्या चाहिए इसके बारे में बात करेंगे, पूरे IT sector, IT pack के बारे में बात करेंगे और स्पेशली इन्फोसिस इसके बारे में बात करेंगे। तो चलिएगा इस वीडियो को बढ़ाते हैं आगे। उससे पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपके पास है कोई भी स्टॉक जिससे रिलेटेड मुझसे आप बात करना चाहते हैं तो मेरी इंस्टाग्राम आईडी पंडित ब्रदर्स पे आके आप मुझसे बात कर सकते हैं। थोड़ा सा फ्लैशबैक पीछे की तरफ ले जाना चाहूंगा मैं आप सभी को। आपको याद होगा कंपनी ने बायबैक अनाउंस करा था सेवनटीन हंड्रेड फिफ्टी तक, यानी सत्रह सौ पचास के नीचे जहां भी रेट होगा कंपनी बायबैक करेगी और दिसंबर सत्ताईस तक की डेट थी। कंपनी की तरफ से अनाउंसमेंट आते हुए देखिए अराउंड अराउंड अक्टूबर में ही, शायद मेरे दिमाग से कंफर्म नहीं है, लेकिन मैंने वीडियो बनाई थी जब भी आए थे कि उनका बायबैक कंप्लीट हो गया, यानी उन्होंने अक्टूबर तक ही सारा बायबैक कर दिया था। यानी सत्रह सौ पचास से नीचे नीचे उन्होंने जितना बाय करना था उन्होंने अपनी पूरी बायबैक कर ली थी। स्टॉक उस बीच में एक बार एटीन हंड्रेड पे भी जाता हुआ दिखा आपको। इनफैक्ट स्टॉक का हाई एटीन हंड्रेड फोर्टी एट का है और उसके बाद स्टॉक आपको सत्रह सौ रुपए पे मिल रहा है, यानी अराउंड अराउंड ऊपर से देखोगे आप तो करीब करीब सात आठ परसेंट करेक्ट हो चुका है ये स्टॉक। तो ऐसे में अगर आप एक तरफ ये देखो कि यार स्टॉक अच्छा खासा मुझे बहुत फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग कंपनी जो आउटस्टैंडिंग रिटर्न देती हुई आई है शुरू से, जिसपे आप मतलब पूरी आंख बंद करके भरोसा करते हुए आ रहे हैं, जिसपे रिटेल इन्वेस्टर सब लोग, एफ I I की भारी मात्रा में बाइंग रहती है इस स्टॉक में। तो क्या ये बेस्ट अपॉर्चुनिटी है बाय करने की, और या फिर और गिरावट आ सकती है, इसके बारे में बताता हूं मैं आपको। सबसे पहले मैं बात करता हूं आज की फॉल के बारे में। देखिए पूरा IT as a pack कहीं ना कहीं आपको डे लो पे ट्रेड करता हुआ दिख रहा है। सबसे पहले मैं बताऊंगा आपको ये गिरावट आ क्यों रही है। तो आपको गिरावट के लिए जाना होगा फ्राइडे के सेशन में अमेरिका के बाजार में। अब अमेरिका के बाजार में क्यों भेजा हूं, देखिए गाइस, आप देखोगे वहां पे नैस्डैक जो है वो 1.65% टूटा और डाउ जोन्स मात्र 60 पॉइंट्स, जो कि उसका करीब करीब कितना होता है आपको बता दूं 0.2%। तो आप देख सकते हैं कि डाउ जोन्स और नैस्डैक में कितनी बड़ी मात्रा में 0.17% था डाउ जोन्स और नैस्डैक 1 पॉइंट यानी डेढ़ परसेंट से भी ज्यादा बड़ी गिरावट देखी हम सभी ने। और गाइस नैस्डैक में जो शेयर लिस्टेड है वो IT stocks है, तो वहां पे कहीं ना कहीं IT stocks में बढ़िया पिटाई हुई है। वही फॉलोअप हमारे भारतीय बाजारों में भी देखने को मिल रहा है। अच्छा, उससे भी बड़ी बात, आज के सेशन में Dow Jones around around zero point one zero point seven zero percent यानी दो सौ ढाई सौ पॉइंट्स की तेजी दिखा रहे हैं, लेकिन नैस्डैक मात्र 20 पॉइंट्स की तेजी दिखा रहा है। तो कहीं ना कहीं अभी IT share वहां भी ठंडे पड़े हैं। बट मुझे लगता है ये जो बिकवाली है ये इंडेक्स रिलेटेड है, हो सकता है कभी किसी शेयर में बिकवाली आ जाती, कभी कहीं, लेकिन इस स्टॉक में भारी गिरावट मुझे जो लगता है वो 1660 ब्रेक होगा तभी आएगी। उससे पहले कहीं ना कहीं मुझे लगता है अगर आपके पास पोजीशन है तो बने रहे। देखिए यहाँ से भी काफी नीचे के लेवल थे 1660 के, बट स्टॉक यहाँ से बाउंस बैक मारता है, तो आपको मुझे लगता है बने रहना चाहिए एक दो दिन, या फिर आप एक दो दिन नैस्डैक या फिर हमारे भारतीय बाजार के IT shares को और वॉच कर लीजिए। अगर फिर भी यहाँ पे बिकवाली रहती है, देखिए कभी कभी क्या होता है कि रोटेशन होता है, सेक्टर रोटेशन, क्या पता ये सेक्टर रोटेशन हो, IT shares में बिकवाली का सिलसिला शुरू हो जाए, तो अगर सेक्टर रोटेशन होगा तो ये तीन चार दिन कंटिन्यू गिरेगा, ऑब्वियस है। अगर गिरता है तो आप एग्जिट कर दीजिए, अदरवाइज मुझे लगता है होल्ड करना चाहिए आपको। लेकिन आज के सेशन में मुझे नेगेटिव लगता है, 1710 पे ट्रेड कर रहा है, मिनिमम 1700 रुपए तक स्टॉक जाता हुआ दिख सकता है आपको। इनफैक्ट उसके भी नीचे आपको फिसलता हुआ दिख सकता है स्टॉक। अगर आप दूसरे IT shares की बात करें Hcl Tech की, तो ग्यारह सौ बावन रुपए पे आ गया है, 20 पॉइंट की तेज गिरावट है, करीब करीब 2% डाउन हो गया है। ये भी कहीं ना कहीं और आपको फॉल दिखा सकता है। विप्रो की बात करें तो 635 पे आ गया है, पाँच एक परसेंट की इसमें भी गिरावट है। इनफैक्ट फ्राइडे के सेशन में मैंने इसमें बाय भी दिया था, बट कहीं ना कहीं गलत साबित होता हुआ दिख रहा है। क्यों? क्योंकि गाइज मुझे नहीं पता कि कब कौन से इंडेक्स में सेलिंग आ जाए। मैं तो अपना व्यू आप सभी के साथ शेयर कर सकता हूँ। इंडेक्स में बिकवाली आ गई वहां से, तो कहीं ना कहीं आपका एसएल ट्रिगर हो गया है। बट मुझे लगता है अगर आप होल्ड कर सकते हैं तो होल्ड करिए, अदरवाइज जिस पे पोजीशन नहीं है वो 630 यानी यहाँ से भी 5 पॉइंट और गिरने दे तभी बाय करें। तो ये मेरे हिसाब से आपकी रणनीति होनी चाहिए IT shares में। होप आप सभी को ये वीडियो समझ और पसंद पूरी आ गई होगी। Thank you so much for watching this video. Have a good.